सो हे गाइस, स्वागत है आपका मेरे पॉडकास्ट में। I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो बहुत सारे लोग वेट कर रहे होंगे कि भाई गदी पे वीडियो नहीं आई, क्या हो गया, क्या हो गया। आप सबने कल की गदी की वीडियो देख ही ली थी जिसमें कि वो फालतू के फंड रच के दिखा रही थी, और दूसरी तरफ जो है कंचन ने उसके ऊपर एक वीडियो बना दी, Kanchan dhawan ने। कंचन ने बोला कि ये पूरी की पूरी जो है मेरी लाइफ को लेके आ गई है अपने यूट्यूब चैनल पर, क्योंकि आप लोगों को पता होगा ये दोनों किसी टाइम में बहुत बेस्ट फ्रेंड हुआ करती थी, ठीक है। उसके बाद पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ कि इन दोनों की बहुत तगड़ी कंट्रोवर्सी हुई और एक दूसरे को इन्होंने डिफेम करा। और होता क्या एक्चुअली कि देखिए जब कोई दो लड़कियां बेस्ट फ्रेंड होती है ना तो एक दूसरे के सीक्रेट्स, हस्बैंड कैसा है क्या नहीं, उसने अपना ससुराल बताया, उसने कुछ अपने भी सीक्रेट्स बताए होंगे अपने बॉयफ्रेंड से या रिलेशन से रिलेटेड जो भी है, तो ये सब चीज़ें इनको पता थी। तो ना इस झूठी को सारा पता था इसके बारे में कि इसका हस्बैंड जो है पीता है, ये है। और कंचन का कहना ये है कि भाई इस झूठी के कहने पे जो है ना मैंने अपने ससुराल वालों के खिलाफ वीडियो बनाई थी, अपने हस्बैंड के खिलाफ वीडियो बनवाई थी, क्योंकि इस औरत ने मुझे कह के वो वीडियो बनवाई थी। पे काफ़ी सारे उसके घर में झगड़े हुए, उसके पति ने उसको पीटा भी, ससुराल वालों ने भी उल्टा सीधा बोला, जिसके बाद उसका रिश्ता कहीं ना कहीं जो है ख़राब हो गया था। लेकिन अभी क्या है कि उसको सब चीज़ें पता थी इसके बारे में, तो कल की जो उसने वो बेवड़ी वाली वीडियो थी ना वो इसके हस्बैंड के ऊपर बनाई थी। पे वो फुल ड्रामा करके दिखा रही थी ऑडियंस को कि मेरा पति आ गया है, बहुत ज़्यादा पीता है, वैसे तो बहुत अच्छा है नेचर का, लेकिन क्या करूं, इनको एक ही गंदी आदत है शराब पीने की, अब मैं क्या ही करूं। तो ये सब जो कर रही थी ना ये सिर्फ जो और सिर्फ जो है ना कंचन को जलाने के लिए कर रही थी। प्रूफ की तो इसने इसमें ये बोला था मेरा दूसरा पति, तो दूसरा पति जो है कंचन का है, इसका कोई दूसरा पति नहीं है। इसका बाहर अफेयर होगा वो अलग चीज़ है, लेकिन इसका दूसरा पति तो बिल्कुल नहीं है। तो इसीलिए जो है ना कंचन को पता लगा, तब जाके कंचन ने इसे जवाब दिया कि अगर तूने ये बकवास करनी नहीं छोड़ी तो मैं पूरे परिवार को जो है ना तेरे सोशल मीडिया पे घसीट लाऊंगी और फिर मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं। जैसा कि लास्ट टाइम तुझे याद है कि एक महीने मैंने एक, तू एक वीडियो बनाएगी, मैं चार वीडियो बनाऊंगी जवाब में, क्योंकि इस बार जो है पोक तूने किया है। कंचन ने कुछ ऐसा टाइटल डाला था, मेरी पर्सनल लाइफ का बना रही है मजाक, अब मेरी बारी है, तेरे सारे परिवार की शामत आ गई है। क्योंकि देखो मैंने भी अपनी वीडियो में ना ये चीज़ पहले भी बोली थी कि ये पता नहीं किसका कंटेंट देखती है, किसी ना किसी का तो ऐसा कंटेंट देखती है जिसकी वजह से इसके दिमाग में ये खुराफाती चीज़ें आती हैं और फिर जो है ना यूट्यूब पे ये दिखाती है। मैंने पहले कई बार अपनी वीडियो में बोला ये किसी ना किसी का कंटेंट चोरी ज़रूर कर रही है, क्योंकि ये इसके दिमाग की उपज बिल्कुल नहीं है। देख लो अब अगर पता लगा है तो वही है कि जो इसकी बेस्ट फ्रेंड थी उसी का जो है ना कंटेंट चुरा के ला रही है कि उसके पति के ऊपर वीडियो बना रही है, उसको अपनी जगह रख के उसके पति को, अरे भाई उसने जो है दूसरी शादी तो करी, गट्स तो दिखाई शादी के, अब नहीं निभी तो उसमें उसकी क्या गलती है, तो दूसरी शादी तो करके दिखा, तूने तो खाली यहाँ पे दुनिया को पागल बना रखा है।
तूने तो कम से कम दो महीने हो गए, तेरा तो कभी कोई प्यार बन जाता है, कभी कोई आदमी को तू हस्बैंड बना लेती है, कभी तू सिंगर को नहीं छोड़ती, कभी तू शाहरुख खान को नहीं छोड़ती। उसने कम से कम दूसरी शादी करके एडजस्ट करने की कोशिश तो करी, लेकिन तू क्या कर रही है? तू गैर मर्दों का नाम ले लेके कभी तू गूगल से फ़ोटो किसी के हाथ के निकाल के लेके आती है, उसकी फ़ोटो लगा दे लगा देती है, बोलती है देखिए पति ने निकलवाया मेरा नाम। मतलब कुछ तो थोड़ी बहुत शर्म इज्जत लिहाज होती होगी, लेकिन इसके अंदर वो बिल्कुल भी नहीं। कि आप इसकी सुबह की वीडियो देख लो, जो चीज़ को इसको मना किया जाता है ना वो चीज़ ये औरत ज़रूर करती है, क्योंकि उसको पता है कि लोग उस चीज़ से चिढ़ते हैं, तो ये उसी चीज़ को जान जान के अपने व्लॉग में दिखाएगी। आज भी इसने अपनी माँ के घर में वो सड़े गले बर्तन और उसके अंदर जो चल रहे सफ़ेद सफ़ेद रंग के गंदे कीड़े, जिसको बोलते हैं कि सामान ख़राब हो जाता है उसके अंदर कीड़े पड़ गए, वो सब चीज़ें दिखाई। जबकि उस दिन की वीडियो के बाद काफ़ी लोगों ने रिपोर्ट भी करी, लेकिन देखिए ये रिपोर्ट करने से कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। तो वहीं पे जो है गंदी गंदी चीज़ें दिखा रही थी। आज भी इसने दोबारा से कीड़े दिखाए मना करने के बाद, और उसके बाद ये बोलती है कि मेरे पति का फ़ोन आया है, वो मुझे बोल रहे थे कि ये गंदगी जो है कैसे कि तू गंदी रहती है, तू कैसे इस बर्तनों में खा लेते हो हैं। तो ऊपर से बोल रहे कि अरे कोई हम ऐसे ही थोड़ी खा लेते हैं, धोते हैं बर्तन को अच्छे से, उसके बाद उसमें खाते हैं। लेकिन बहन तेरा बस चले ना, तू तो ये कीड़े भी खा जाए, तू ऐसी औरत है। जिसने एक शॉर्ट बनाया जहाँ इसका टाइटल कुछ ऐसा लिखा होता है, सावन की पहली बारिश ने भिगो दिया। आप इसको देखोगे ना तो ये साड़ी पहन के पागलों की तरह मचल रही है, इधर जा रही है, आगे जा रही है, घूम रही है। फिर उसके बाद जो है इसके वहाँ पे एक खटोला सा बिछा हुआ है, उसके ऊपर लेट गई पागलों की तरह, जो है ना इधर पलट रही है, कभी उधर पलट रही है। सामने एक आदमी खड़ा है सीढ़ियों में जो इसको बराबर देखे जा रहा है, बराबर, मतलब वो टस से मस नहीं हो रहा है। वो आदमी क्यों होएगा भाई, एक बात सोचो, आदमी तो आदमी है, है ना, शर्म तो इसको आनी चाहिए। क्या ये इसको नहीं दिख रहा कि सामने एक आदमी खड़ा है? मतलब जरा से भी शर्म इज्जत की कोई लिहाज नहीं है। फिर उसके बाद क्या है, सामने ग्रीन कलर का एक नेट लगा हुआ था इसके घर के सामने, वहाँ पे चोरी से पता नहीं कोई लड़का था कि लड़की थी, वहाँ से लास्ट में वो फ़ोन लेके आती है और इसकी वीडियो बनाने लग जाती है, और तब ये जो है अंदर भाग जाती है। मतलब मुझे ये समझ नहीं आता कि इसके जो पड़ोसी हैं वो भी इसे कुछ नहीं कहते, ये जो खेल तमाशे करती है। अब देखो ये इतनी बड़ी कोई हाई सोसाइटी में तो रहती नहीं है, है ना, इतनी बड़ी कोई हाई सोसाइटी नहीं कि ये कोई बॉलीवुड एरिया में रहती हो कि ये सब चीज़ें चलो नॉर्मल हैं, ये है नहीं। ये एक हिसार में रहती है हरियाणा में, और ना ही इतनी अच्छी वो सोसाइटी है। इसके आसपास के अगर आप लोग देखोगे वहाँ पे कोई रेडी खड़ी है, कुछ खड़ी है, तो इस टाइप के वहाँ पे लोग रहते हैं। ये पूरा तमाशा बनाने में नंबर वन है। इसको सिर्फ और सिर्फ पैसा चाहिए बस, चाहे ये झूठ बोले चाहे ये कुछ भी करे, मतलब इसको कोई फ़र्क नहीं, कोई दूसरा इंसान इसको देख रहा है, किस नज़र से देख रहा है, इसको कोई मतलब नहीं उस चीज़ से। मैं बात करूँ कंचन की तो देखो कंचन चाहे जैसी भी, उसने पास्ट में जो किया, लेकिन अगर उसको कोई इंसान समझाता है ना तो वो उस चीज़ को बाकायदा समझ जाती है और बहुत अच्छी लगती है। अब आज की वीडियो में देख लो कि आज सुबह उसने जो वीडियो बनाई, भगवान की पूजा कर रही है प्रॉपर, उसका घर पूरा क्लीन, जिसको बोलते हैं ना अच्छे से घर साफ सुथरा, अच्छे से साफ सुथरी रसोई, सारी चीज़ अच्छे से दिख रही है। इसकी बात करो, इसका घर ना तो कभी सिमटा रहता है, ठीक है ना, इसके घर में कभी पूजा पाठ होती है, कभी धूप बत्ती, कभी आपको देखने को ही नहीं मिलेगी।
कभी ये कैमरे में मंदिर ही नहीं दिखाएगी, धूप बत्ती तो बड़ी दूर की बात है। गंदगी दिखाने के बाद भी पता नहीं क्यों लोग जाते हैं इसकी वीडियो देखने, मुझे समझ नहीं आता इस बात का। भाई क्यों देखते हो, मत जाओ ना यार, ये गंदगी तो दिखा रही, कुछ नहीं दिखा रही। इससे आपको कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है, इससे ये सीखने को मिल रहा है कि घर की ऐसी तैसी कैसे करी जाती है, घर को गंदा कैसे रखा जाता है, घर में कीड़े कैसे पड़वाए जाते, तो वो कीड़े जो सांप बन जाएंगे किसी दिन, लेटेगी उन सांपों के ऊपर ये। लेकिन वहीं कंचन की मैं बात करूँ तो कंचन कम से कम साफ़ सुथरी है, ढंग के ढंग से कपड़े पहन के रहती है, अपना प्रॉपर खाना वाना बनाती है, बच्चों को थोड़ा साफ़ सुथरा रखती है, ये चीज़ उसके अंदर जो है एक पॉजिटिव पॉइंट है। लेकिन आज कंचन ने जो इसकी बैंड बजाई है ना, वो वाकई में बहुत सही बजाई है। और इसकी मतलब उसने बोला भी है कि अगर तू एक बोलेगी ना, मैं चार वीडियो बनाऊंगी अब तेरे ऊपर, है ना। लेट लेट के जो उसने पोचा लगाया, ये सेम ऐसे करती है, क्योंकि वैसे तो ये हफ्ते दस दिन में एक बार पोचा लगाती है, इसके घर में पोचा सफाई झाड़ू कुछ नहीं होता। उसके बाद जो उसने टॉयलेट क्लीन करके दिखाया, जो कि झूठी कभी मतलब कितने टाइम से ये सारे गंदे काम करती आ रही है और उसको सब पता है कि ये क्या क्या करती है। बालों को जो है टॉयलेट में डाल देती है, इसके बाल वहाँ लहर रहे होते हैं, वही कपड़ों में जाके बेड पे बैठ जाती है, फिर उसके बाद उन्हीं गंदे हाथों से जो है खाना खाती है। तो देखो कंचन ने तो साफ बोला है कि तू अब तूने मुझे पहले पोक किया ना, तो तेरे को मैं छोड़ूंगी नहीं, पूरी बैंड बजा के मानूंगी और तू मेरी जुत्ती के बराबर भी नहीं है। तो इस चीज़ से जो है ना झूठी को थोड़ा सा सीख लेना चाहिए कि किसी की लाइफ को जो है अपनी वीडियो में मत लेके आ और अपना कम से कम ढंग का कंटेंट बना, कम से कम लोगों को सिखा। लेकिन नहीं, सिखाने की बजाय ये तो लोगों को बिगाड़ने में लगी है। अब आप एक चीज़ देख लीजिए, छोटे-छोटे बच्चे भी होते हैं, क्या देखेंगे इसके बच्चे को देख के वो वीडियो देखते होंगे तो वो क्या देखते होंगे, कितने गंदे तरीके से बच्चा रहता है, नहाता नहीं है बिल्कुल भी। माँ को देखो, माँ के पूरे दिन इसके लटोटर नहीं ख़त्म होते, इसके पूरा दिन इसके फैशन चलते हैं। आज ये साड़ी पहनूंगी, बिंदी, लिपस्टिक, काजल, सुबह उठते ही नहाना धोना नहीं, कुछ नहीं, घर में कीड़े चल रहे हैं वहीं पसरी रहेगी, मतलब कोई जिसको बोलते हैं ना शर्म नाम की चीज़ बिल्कुल नहीं है इसके अंदर। अब भगवान ही जाने भाई मतलब क्या होगा इसका क्या नहीं होगा, क्योंकि लोग तो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं। लेकिन मैं उन्हीं लोगों से आज रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ इसकी वीडियो मत देखा करो, इवन डाउनलोड करके भी मत देखो, ना ही वहाँ पे कमेंट करने जाओ, क्योंकि जितना तुम इसे कमेंट करोगे, जिस चीज़ के लिए तुम रोकोगे, इसको पता लगेगा कि हाँ ये इसके दिमाग में बात भरी रहती है, इसको पता रहता है कि लोग मुझे इस चीज़ के लिए मना कर रहे हैं तो मैं वही चीज़ दोबारा करूँगी, फिर लोगों को गुस्सा आएगा, लोग मेरी वीडियो देखेंगे, मुझे कमेंट करेंगे और मुझे उससे क्या है व्यूज़ मिलेंगे। बहुत ज़्यादा चालाक है, कोई शरीफ वरीफ नहीं है, सबको पता है अच्छे से। ये देखो रिएक्शन चैनल वालों से तो सुधरती नहीं है ना उनकी ये सुनती है, ठीक है, मतलब उनको तो ये कुछ समझती नहीं है, लेकिन कंचन इसको बहुत अच्छे से समझा सकती है। और अगर इसने कंचन पे दोबारा कोई वीडियो बनाई तो वो बिल्कुल इसको नहीं छोड़ेगी, लाइव कर करके जो इसको सुनाएगी ना, शायद ये उसका जो पास की पास्ट लाइफ थी उसके बारे में वीडियो बनाना ही भूल जाएगी। तो गाइज़ आप लोगों का क्या कहना है इस झूठ की दुनिया के बारे में, कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये पॉडकास्ट पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। सो बाय, मैं मिलती हूँ आपसे एक न्यू पॉडकास्ट में, तब तक के लिए बाय।